सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। जी हाँ दीदी, आप सभी का बहुत सारा प्यार हमारे चैनल को मिल रहा है, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद आप सभी का मैं करती हूँ। जी हाँ दीदी, आप सभी Prerana tv Channel को इसी तरह प्यार बनाए रखें। जी हाँ, क्योंकि आपके लिए नई नई योजनाओं के बारे में नई नई जानकारियाँ यहाँ आपको दी जाती है। स्वयं सहायता से रिलेटेड हर प्रकार की जानकारियाँ आपके लिए यहाँ उपलब्ध है। अगर आप SHG में जुड़ी हैं, जी हाँ, स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं, तो ये चैनल आपके लिए रहेगा उपयोगी। इसीलिए दीदी आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें Prerana tv Channel में। चलिए दीदी, अब ज़्यादा नहीं बात करूँगी, मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। इस वीडियो को ज़रूर देखें, जी हाँ, स्किप नहीं करिएगा दीदी, क्योंकि आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। पैसे को लेकर आपके भीतर होनी चाहिए ये बचत आदतें। जी हाँ, ये बचत आदतें होनी चाहिए। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से विस्तार से। जैसा कि दीदी मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि हमारे SHG में काफ़ी पैसे आ रहे हैं। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह में आरएफ द्वारा, सीआईएफ द्वारा, सीसीएल द्वारा, सामान्य ऋण द्वारा काफ़ी पैसे समूह के अंदर आ रहे हैं। लेकिन हमको इस पैसे को कैसे प्लानिंग करके काम करना चाहिए। किसी भी प्लान में निवेश के पहले पैसों के बारे में सही ढंग से जान लेना जरूरी होता है। आप भी दीदी, आप भी अपने दिल और दिमाग में कुछ ज़रूरी बातें बैठा लें। पहली बात तो यह कि सबसे पहले आपके पास लोन के लिए एक योजना हो। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह में पैसे लेने से पहले आपके लिए एक योजना हो। बिजनेस टैक्स, जी हाँ, बिजनेस टैक्स। किसी भी प्लान में निवेश के पहले पैसों के बारे में सही ढंग से जान लेना जरूरी होता है। आप भी अपने दिल और दिमाग में कुछ ज़रूरी बातें बैठा लें। पहली बात तो यह कि सबसे पहले आपके पास, जी हाँ, आपके पास लोन के लिए एक योजना हो। जी हाँ, जैसे आप समूह से पैसे उठाती हैं तो आपको आपके पास लोन लेने के लिए एक योजना हो और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेने से बचें।
अगर आप लोन ले रहे हैं तो उसे भरने के लिए भी आपके पास आय होनी चाहिए। लोन लेना कई बार आपको बहुत पीछे ढकेल सकता है। जी हाँ, एक तरफ जहाँ ऋण लेके महिलाएँ आगे बढ़ती हैं, दूसरी तरफ एक भी ये भी बात होती है, कई बार आपको बहुत पीछे ढकेल सकता है। अगर आप कर्ज मुक्त रहते हैं तो यह एक अच्छी, जी हाँ, यह एक अच्छा व्यक्तिगत वित्तीय फैसला है। कर्ज लेकर कोई काम करना चाहिए, व्यर्थ खर्च नहीं करना चाहिए। दूसरी आदतों में आप अपने दोस्तों, जी हाँ, अपनी और भी बहनों की तरह अपने खर्च करने की आदतों को ना ले जाए। जी हाँ, अधिक खर्च ना करें, सीमित खर्च करना सीखें। आप इसमें सुधार लाएं। अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो किसी को प्रभावित करने के लिए खर्च कर रहे हैं तो आप अपने फाइनेंस पर कोई नियंत्रण नहीं रख, रखेंगे। जी हाँ, गरीबी से दीदी अगर हटना है तो दिखावापन नहीं होना चाहिए। जो आपके पास है उसी में हकीकत से जीना सीखें। तीसरी, आपके पास एक बचत का लक्ष्य होना चाहिए। पैसे कमाने के बाद इसमें बचत की आदत डालें। जितना अधिक समय आप इसे सोचने में बिताएंगे, आपके पास उतने कम अवसर बचेंगे। आप जो कमाते हैं उसका कम से कम 20% बचाना चाहिए। यही आपकी असली संपत्ति है। जीवन में अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना जरूरी है। यह सबसे बड़ी संपत्ति है। जी हाँ, यह सबसे बड़ी संपत्ति है। जीवन में अपने स्वास्थ्य से समझौता नहीं करना चाहिए। जी हाँ, खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए। पहनावे ओढ़ाव पे दीदी कम खर्च करना चाहिए, जो कि आजकल महिलाएं काफ़ी उस पर ही खर्च कर देती हैं। आपको बीमा भी कराकर रखना होगा। बीमा भी बहुत ज़रूरी है। आप थोड़ा थोड़ा करके पैसा जुटा सकते हैं। चौथी बात, आप अपनी कमाई को निवेश में लगाएं। आप एक प्लानिंग के साथ बचत करें और उसे निवेश करें। किसी भी मंजिल तक पहुंचने के लिए दीदी, जी हाँ दीदी, किसी भी मंजिल तक पहुंचने के लिए आपको एक लक्ष्य निर्धारित करना होगा। अगर बात कारोबार या नौकरी की करें तो यह आपको भी लागू होता है। जी हाँ, अगर बात कारोबार या नौकरी की करें तो यह और भी लागू होता है। एक बार अपने लक्ष्य बना लिया है।
जी दीदी, एक बार आपने लक्ष्य बना लिया है तो फिर उस पर फोकस करें। जी हाँ, फोकस करते रहें। जी हाँ, जब आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करें आपका पूरा फोकस उस बिजनेस पे होना चाहिए। जी हाँ, जैसे कि हम फिजूल खर्ची नहीं करेंगे, हर खर्च को दबाएंगे, लेकिन आपका पूरा फोकस आपके बिजनेस पे होना चाहिए, न कि दिखावेपन पे। इससे आप आय के मामले में खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे। जैसे दीदी कि आपको मैं बता दूं, अंग्रेजी में एक कहावत है, time and time wait for none. आपको समय का महत्व समझना होगा। अगर आप समय का सदुपयोग कर लें तो आप जल्द ही अपने लक्ष्य के तरफ बढ़ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा कमाई के विकल्प तलाशें। जी हाँ, कमाई के विकल्प तलाशें। साथ ही आप बचत के साथ निवेश की भी आदत डालें। कमाई के जो भी सही रास्ते हैं, जी हाँ, कमाई के जो भी सही रास्ते हैं, गलत ढंग से पैसा नहीं कमाना चाहते हैं, जी हाँ, क्योंकि वो नहीं टिकते हैं, उनका चुनाव करें। याद रखें, रोज़ एक टोकरी मिट्टी डालेंगे तो एक दिन आपको उसका एक बड़ा अंबार नजर आएगा। लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं कि आप गलत रास्ता चुन लें। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो जी हाँ, एक अमीर की पहचान भी यही होती है। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप अपनी पूरी ताकत, जी हाँ, जिसे बोलते हैं दीदी पूरी ताकत वहीं लगाइए जहाँ पैसे कमाने के मौके अधिक हो। जी हाँ, जहाँ पैसे कमाने के मौके अधिक हो। अरबपति, जी हाँ दीदी, अगर आप अरबपति बनने की चाहत आपको आगे बढ़ाने की बजाय कर सकती है। हतोत्साहित हासिल करें छोटे छोटे लक्ष्य। हाँ दीदी, आज मैं कुछ अपने बारे में इसी तरह कहावत बताऊंगी, क्योंकि मेरी दादी ने कभी कहा था कि तुम बेटी कभी नाव जैसे चलती है, हम समुंदर पार करना चाहते हैं। एक इस अपने दिमाग में बैठा लेना चाहिए कि हम समुंदर पार करना चाहते हैं, तो समुंदर पार करें या ना करें, लेकिन समुंदर के किनारे ज़रूर आ जाएंगे। जी हाँ, समुंदर पार करने का सोचेंगे तो समुंदर के पास ज़रूर एक बार जाएंगे। तो इसी तरह आप अपने लक्ष्य को बनाए रखिए।
अरबपति तो नहीं दीदी, लेकिन लखपति ज़रूर बन जाएंगे। गरीब महिलाएं लखपति भी कहाँ हो पाती हैं। तो अपने आप सौ की गिनती लगाइए, ना सौ सौ पहुँचेंगे तो दीदी दस तक ज़रूर पहुँच जाएंगे। तो मेहनत करती रहिए। कुछ आदतों को अगर दीदी अपने चेंज कर दीजिए। जी हाँ, फिजूल खर्ची, जैसे कहा गया दीदी पैसा कमाना बहुत ही आसान है, पैसा कमाना बहुत ही आसान है, लेकिन पैसा बचाना ही मुश्किल होता है। आप दस हज़ार कमाइए, पंद्रह हज़ार कमाइए, बीस हज़ार कमाइए, लेकिन अगर आपके अंदर बचत की आदत नहीं रहेगी, जी हाँ, बचाने की आदत नहीं रहेगी तो पचास हज़ार भी कमाइएगा तो आपके परिवार को पूरा नहीं पड़ेगा। तो खर्च को सीमित करिए। जी हाँ, फिजूल खर्ची को जहाँ आप सीमित कर देंगे उसी दिन आपके घर में पैसा बचने लगेगा और आप आगे बढ़ सकिएगा। क्योंकि दीदी घर का कमान महिलाओं के ही हाथ में आता है। महिलाएं चाहे पैसा उड़वा दें और महिलाएं चाहे पैसा बचा दें। जी हाँ, आप कम खर्च करें और पैसे को बचाना सीखिए, क्योंकि पैसा कमाने में बहुत ही आसान से आ जाता है घर में, लेकिन उस पैसों को इतनी जल्दी खर्च हो जाता है कि आप हम समझ भी नहीं पाते हैं। तो आज के वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। दीदी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सभी महिलाओं तक पहुंचाइए। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को।